हेलो प्यारे बच्चों, आप सभी का अपना YouTube channel YRS Class में बहुत बहुत स्वागत है। तो प्रिय बच्चों, आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे विज्ञान। तो विज्ञान में तीन पार्ट है, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान। तो यानी हम यहाँ पर पढ़ेंगे भौतिक विज्ञान। जो भौतिक विज्ञान है, जो दूसरा Lesson आपका है, मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार है, इसमें जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सब प्रश्नों को हम बताएंगे और आपको भी पढ़ना है और मेरे वीडियो को पूरा देखना भी है। ठीक, तो यहाँ पर जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन सबको हम आपको बताएंगे और आपको पढ़ना भी है। तो बच्चों प्रश्न नंबर एक कह रहा है, निकट दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, इसे दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जो निकट है, तो निकट के माने होता है पास या नज़दीक, दृष्टि माने देखना, दोष मिस कमी, यानी जो आपका आंख है उसमें कुछ कमियां भी होती हैं। क्या होती हैं? कुछ कमियां भी होती हैं। कह रहा है निकट दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, इसे दूर करने के लिए हमें किस लेंस का प्रयोग किया जाता है। ठीक, यानी अगर आप, आपके आंख में कोई दोष है, उस दोष को, उस कमी को पूरा करने के लिए हम लेंस का प्रयोग करते हैं। उस, उस लेंस में कौन सा लेंस प्रयोग करते हैं, उत्तल लेंस या अवतल लेंस। तो यहाँ प्रश्न कह रहा है निकट दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, इसे दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो इसका उत्तर आपके सामने है, बहुत आसान भाषा में हम लिखे हैं, ऐसा दृष्टि दोष, दृष्टि माने देखना, दोष मीन्स कमी, ऐसा दृष्टि दोष जिसमें निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं किंतु दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं, इसे ही निकट दृष्टि दोष कहते हैं। यानी जो व्यक्ति है, अगर व्यक्ति के, अगर व्यक्ति निकट की वस्तु या पास की वस्तुएं स्पष्ट रूप से देख पा रहा है परंतु दूर की वस्तु नहीं देख पा रहा है वो इंसान, तो उस इंसान को, उस मानव को कौन सा दोष है? निकट दृष्टि दोष है। क्योंकि निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं परंतु दूर की वस्तुएं वो स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती हैं, इसे ही क्या कहा जाता है? निकट दृष्टि दोष कहा जाता है। तो इस दोष को दूर करने के लिए हम किस लेंस का प्रयोग करते हैं वो आपके सामने है। तो यहाँ है इसे दूर करने के लिए, इसे यानी निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो प्रिय बच्चों, इसमें आपको एक नंबर के लिए प्रश्न पूछा जाता है, अगर किसी व्यक्ति के नेत्र में निकट दृष्टि दोष है तो उस दोष को दूर करने के लिए हमें किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए? उत्तर आपका होना चाहिए अवतल लेंस। क्या होना चाहिए? अवतल लेंस। यानी निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस आप प्रयोग करोगे तो निकट दृष्टि दोष में कोई भी वस्तु आपको अच्छे तरीके से, जो दूर की वस्तुएं हैं, आपको आसानी से दिखाई देंगी। तो प्रश्न नंबर दूसरा कह रहा है बच्चों यहां से, दूर दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, या पूछे दूर दृष्टि दोष से का उल्लेख कीजिए।
या पूछे दूर दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, ठीक, कुछ भी आपसे कह सकता है, या क्या तात्पर्य है। इसे दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो आप जानते हो दूर दूर यानी बहुत दूर, दृष्टि माने देखना, दोष माने कमी। कुछ इंसान, कुछ मानव ऐसे भी होते हैं जिनको दूर की वस्तुएं दिखाई पड़ती हैं, परंतु जो नज़दीक की वस्तुएं होती हैं उनको देख नहीं पाते हैं। जो दूर की वस्तुएं होती हैं उनको देख लेते हैं, परंतु जो नज़दीक की वस्तुएं होती हैं उन सबको देख नहीं पाते हैं। ठीक, तो यहाँ कहा जा रहा है, इसका उत्तर आपके सामने है, ऐसा दृष्टि दोष जिसमें दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती हैं परंतु निकट की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं, इसे ही दृष्टि, इसे ही दूर दृष्टि दोष कहते हैं। यानी जिस व्यक्ति, जिस व्यक्ति के नेत्र में या जो व्यक्ति दूर की वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देख पा रहा है, परंतु जो निकट की वस्तुएं हैं, जो पास की वस्तुएं हैं, उसको स्पष्ट रूप से नहीं देख पा रहा है, तो ऐसे दोष को हम क्या कहते हैं? दूरदृष्टि दोष कहते हैं। यानी दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तुएं स्पष्ट आपको दिखाई देगा, परंतु जो नज़दीक की वस्तुएं हैं वो आप स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देगा। तो ऐसे दोष को ही कहा जाता है दूरदृष्टि दोष। अब दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए हम लेंस का प्रयोग करते हैं ना। अब कौन सा लेंस का प्रयोग करेंगे आपके सामने है, तो यहाँ पर आपके सामने कह रहा है इस दोष को दूर करने के लिए या इसे दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। यानी जिस व्यक्ति जिस व्यक्ति को दूर की वस्तुएं दिखाई पड़ रही हैं और निकट की वस्तुओं को नहीं देख पा रहा है, तो ऐसे व्यक्ति को कौन सा लेंस का प्रयोग करना चाहिए? उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। यानी निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस और दूर दृष्टि दोष के लिए हमें उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। अब अगला प्रश्न कह रहा, प्रश्न नंबर तीन आपके सामने है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम की दृष्टि से अगर देखा जाए। ठीक, तो यहाँ प्रश्न नंबर तीन कह रहा है, जरा दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, इसे दूर करने के लिए हमें किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए। यानी आपके नेत्र में, आपके आंख में तीन दोष होते हैं, निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष और जरा दृष्टि दोष। अभी आपने क्या सीखा? निकट दृष्टि दोष के लिए हम अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, दूर दृष्टि दोष के लिए हम उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं, जबकि अगला है जरा दृष्टि दोष से आप क्या समझते हैं, इसे दूर करने के लिए हमें किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए। तो आपके सामने इसका उत्तर है, जब किसी व्यक्ति को, व्यक्ति से यहाँ कोई शख्स है, कोई इंसान है, कोई मानव है, जब किसी मनुष्य को ना तो दूर की वस्तुएँ दिखाई पड़ती हैं और ना ही निकट की वस्तुएँ दिखाई पड़ती हैं, तो ऐसे दृष्टि दोष को हम जरा दृष्टि दोष कहते हैं। यानी जिस व्यक्ति को, जिस इंसान को, जिस मानव को ना तो दूर की वस्तु दिखाई पड़े और ना ही निकट की वस्तुएँ दिखाई पड़े, तो ऐसे दोष को ही कहा जाता है जरा दृष्टि दोष। तो इस दोष को दूर करने के लिए मनुष्य लेंस का प्रयोग करता है। अब कौन सा लेंस का प्रयोग करता है? जब व्यक्ति को ना तो दूर की वस्तुएँ दिखाई पड़ती हैं और ना ही निकट की वस्तुएँ दिखाई पड़ती हैं। तो आपके सामने इसका उत्तर है, इसे दूर करने के लिए अवतल तथा उत्तल दोनों लेंसों का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों, इसमें आपने क्या सीखा? तो जब किसी व्यक्ति को ना तो दूर की वस्तुएँ दिखाई पड़ती हैं और ना ही निकट की वस्तुएँ दिखाई पड़ती हैं, तो ऐसे दृष्टि दोष को कहा जाता है जरा दृष्टि दोष कहा जाता है। यानी इस दोष को दूर करने के लिए वह व्यक्ति अपने चश्मे में अवतल तथा उत्तल दोनों लेंसों का प्रयोग करता है। जब किसी व्यक्ति को ना तो दिखाई पड़े दूर की वस्तु और ना ही दिखाई पड़े निकट की वस्तु, तो जो व्यक्ति होगा वो अपने नेत्र में चश्मा का प्रयोग करता है और उस चश्मे में वो अवतल तथा उत्तल दोनों प्रकार के लेंसों का प्रयोग करता है। तो अगला प्रश्न है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ कह रहा है, प्रश्न नंबर चार आपके सामने है, एक हेडिंग है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी से आप क्या समझते हैं? स्पष्ट दृष्टि के न्यूनतम दूरी से आप क्या समझते हैं? स्पष्ट यानी कोई चीज आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे, ना धुंधला ना दिखाई दे, धुंधला दिखाई दे, एकदम एकदम साफ साफ दिखाई पड़े आपकी कोई वस्तु है। दृष्टि के माने देखना, न्यूनतम दूरी यानी कम से कम दूरी, अर्थात स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी से आप क्या समझते हैं? इसका उत्तर सिंपल आपके सामने है, नेत्र के निकट। निकट माने पास, नेत्र का माने आंख होता है। क्या होता है बच्चा? नेत्र माने आंख, यानी आंख के निकट या नेत्र के निकट एक ऐसी दूरी जिस पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब यानी परछाई रेटिना पर सुस्पष्ट बनता है। सुस्पष्ट का मतलब होता है एकदम साफ साफ बनता है, कोई वस्तु धुंधला दिखाई नहीं पड़ेगा, एकदम साफ साफ दिखेगा। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कहते हैं। यानी नेत्र के निकट आंख के पास एक ऐसी दूरी होती है जिस पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर एकदम सुस्पष्ट यानी एकदम साफ साफ बनता है।
इसे ही स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कहते हैं। सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होता है, यानी इसका मतलब ये है अगर कोई वस्तु आपके नेत्र से 25 सेंटीमीटर दूर रखा जाएगा तो आप उस वस्तु को अच्छे तरीके से स्पष्ट रूप से पढ़ सकते हो, देख सकते हो। इसे आपको पेपर पढ़ना है ना, सुबह सुबह पेपर पढ़ना है, जब आप उस पेपर को अपने आंख के बहुत करीब लेके आते हो तो उसमें जो अक्षर लिखा होता है वो आपको साफ साफ दिखाई नहीं पड़ता है। किन जैसे ही उस पेपर की दूरी आंख से 25 सेंटीमीटर कर देते हैं तो पेपर में लिखा अक्षर आपको स्पष्ट साफ साफ दिखाई पड़ता है। यानी कहने का मतलब यही है, नेत्र के निकट एक ऐसी दूरी जिस पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर सुस्पष्ट बनता है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कहते हैं। ठीक, सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर हो। जो सामान्य नेत्र का मतलब होता है जिस नेत्र में ना तो निकट के दृष्टि दोष रहे, ना ही दूर दृष्टि दोष रहे और ना ही जरा दृष्टि दोष रहे, उसके लिए यहाँ बात बात किया जा रहा है। ठीक, सामान्य नेत्र के लिए जो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है वो कितना होता है, 25 सेंटीमीटर, या आपके एक नंबर के लिए आता है। जैसे आएगा एक नंबर के लिए प्रश्न, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है, आप क्या बताओगे, 25 सेंटीमीटर। क्या होता है, 25 सेंटीमीटर। तो बच्चों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में खूब शेयर करें ताकि आने वाला वीडियो आप तक आसानी से पहुंचता रहे। तो बच्चों जो दूसरा पार्ट है, जो मानव नेत्र है, रंग बिरंग संसार है, इसमें से जो ह्यूमन आइज, अगर इसमें से अगर आपसे कोई पूछेगा तो निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, इस चार हेडिंग में से आपको तीन नंबर के लिए एक प्रश्न हर हाल में पूछ सकता है, पूछेगा भी 2021 में। तो उम्मीद करते हैं इसको आप अच्छे समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे हैं तो आपको हमें कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।